कुछ ऐसे पौधे जो अब धीरे धीरे समाप्ति के कगार पर हैं, लेकिन वर्तमान दौर में उनसे मिलने वाले फल का अनेकों उपयोग ने महत्व को काफ़ी हद तक बढ़ा चुका है। कहीं न कहीं इन पौधों की खेती कर किसान मालामाल बन सकते हैं। हम बात करें Imli की, जिससे निकलने वाले न केवल फल बहुउपयोगी है, बल्कि इसकी लकड़ी भी काफ़ी महत्वपूर्ण के साथ इसके कोयले भी खूब मुनाफा देते हैं। तो यह कहने में संकोच नहीं होगा कि imli की खेती किसानों के लिए काफ़ी लाभदायक सिद्ध हो सकती है। आइए विस्तार से जानते हैं कि इसको लेकर श्री मुरली मनोहर टाउन स्नातकोत्तर महाविद्यालय बलिया के मृदा विज्ञान और कृषि रसायन विभाग के HOD professor Ashok Kumar Singh ने क्या कुछ कहा है।
देखिए, Imli जो है परंपरागत जो फल वाले कह लें पौधे, या फिर इसको एक तरह से कह सकते हैं अंडर यूटिलाइज्ड फ्रूट्स कह सकते हैं इसको। इस तरह के जो पौधे हैं इनकी खेती तो बहुत कम होती है, क्योंकि पहले Imli के पौधे वन विभाग की तरफ से लगाए जाते थे या किन्हीं कारणों से आसपास में उग जाते थे। Imli का जो पौधा है, जैसे अन्य पौधरोपण करते हैं वैसे Imli का भी पौधरोपण किया जाता है और ये समय चल रहा है, इस समय पौधरोपण करना चाहिए। एक पौधे से दूसरे पौधे की दूरी कम से कम 10 मीटर रहे, क्योंकि पौधा काफ़ी बड़ा होता है और लंबे समय तक चलता है। तो Imli का पौधा 10 मीटर की दूरी पर और पौधे के लिए 2 बाई 2 का गड्ढा बना लें, मतलब 2 फीट गहरा, 2 फीट चौड़ा, 2 फीट डायमीटर का गड्ढा बना लें और उसमें एक टोकरी गोबर की सड़ी हुई खाद मिला दें और मिलाने के बाद जो भी बाज़ार में प्रजाति का पौधा उपलब्ध है उसको लाएं और लगा दें। बीच बीच में देख रेख करते रहें, पौधा तैयार हो जाएगा। Imli का पौधा लंबे समय का होता है, वरना Imli का पौधा आज के दौर में इतना महत्वपूर्ण हो गया है कि जितनी भी खट्टी चीज़ें तैयार की जा रही हैं जैविक रूप से और प्राकृतिक रूप से, वो Imli के पके हुए फल से जो अम्ल निकलता है, जो रस निकलता है, उसी से तैयार किए जाते हैं। बहुत बड़ा व्यवसाय हमारे ये जो फास्ट फूड हैं उसमें Imli के द्वारा सृजित हो रहा है। और अगर ठीक से तैयार कर रहे हैं तो Imli का अगर बढ़िया तैयार 25 साल का पौधा है और उसमें फलत आ गई तो एक पेड़ से लगभग 1.5 से 2 कुंटल Imli, पकी हुई Imli मिल जाती है। कच्ची Imli को भी चटनी के रूप में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन पकी हुई Imli का ज़्यादा उपयोग किया जाता है। जितनी भी खाने पीने की चीज़ें अगर उनमें Imli का रस मिलाया जाए तो उतना नुकसान नहीं करता है जितना कि सिंथेटिक जो अम्ल और सिंथेटिक जो खट्टी चीज़ें मिलाई जा रही हैं। तो इसलिए आज के दौर में Imli का जो पौधरोपण है वो बहुत आवश्यक है। जिनके पास ज़मीन है, जगह है, स्थान है, और शासन स्तर पर भी नहरों के किनारे, सड़कों के किनारे या और भी जो रोड साइड एवेन्यूज हैं वहाँ पे, सार्वजनिक जो जगह है वहाँ पे कुछ जंगली पौधों के स्थान पे Imli के पौधों को लगाया जा सकता है। बड़ा पौधा होता है, बड़ी पत्तियां होती, ज़्यादा पत्तियां होती हैं और बहुत सारे पशु जो पक्षी हैं उनके लिए बसेरे का भी एक साधन बनता है। तो इसलिए आज के दौर में Imli का जो पौधरोपण है वो बहुत ज़्यादा उपयोगी है।
local18 के लिए बलिया से सनंदन उपाध्याय की रिपोर्ट।